दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका Hindi Defence Show के एक और एपिसोड में, जहां लेकर आता हूं मैं आपके लिए डेली डिफेंस अपडेट्स। जिस किसी को भी भारतीय डिफेंस में रुचि है उसे brahmos 2 hypersonic missile के बारे में ज़रूर पता होगा और मेरी तरह आप भी बहुत उत्सुक होंगे brahmos 2 के बारे में जानने के लिए। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं ऐसी ही कुछ जानकारी लेकर आया हूँ जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि brahmos 2 के component, first flight ट्रायल्स और इसके design को लेकर जो अपडेट निकल कर आ रहा है। साथ ही साथ यह भी बताऊंगा इस वीडियो में कि किस तरह ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल अपना वर्चस्व कायम कर रहा है इंटरनेशनल वेपन्स मार्केट में। वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं है तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर ले ताकि आपको सारे डिफेंस अपडेट समय पर मिलते रहें। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि अभी पूरे विश्व में सिर्फ दो ही ऐसे देश हैं जिनके पास हाइपरसोनिक मिसाइल्स हैं और वह देश हैं रूस और चीन। हालांकि अमेरिका भी कोशिश में लगा हुआ है लेकिन वो अभी तक कामयाब नहीं हुआ है। और भारत के लिहाज से brahmos 2 टैक्टिकली बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि चीन के पास पहले से ही हाइपरसोनिक मिसाइल्स हैं और भारत चीन के बीच कैसे रिश्ते हैं यह आपको भी पता है। सबसे पहले बात करते हैं ब्रह्मोस के बारे में, फिर आएंगे brahmos 2 पर। ब्रह्मोस जो एक medium range stealth ramjet supersonic cruise missile है जिसे सबमरीन, शिप, एयरक्राफ्ट और लैंड से लॉन्च किया जा सकता है और दुनिया का सबसे फास्टेस्ट सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। इसे डीआरडीओ और रशियन फेडरेशन एनपीओ मशीनो स्ट्रेनिया ने मिलकर बनाया है और यह missile Russian P eight hundred Onic anti ship cruise missile के तर्ज पर बनाया गया है। इस मिसाइल का ग्लोबल ऑर्डर टोटल तेरह बिलियन यूएस डॉलर तक पहुंच गया है। दोस्तों, एक खबर पब्लिश हुई है 2 अगस्त 2022 को रशियन न्यूज़ एजेंसी तास में, जिसमें यह बताया गया है कि brahmos 2 में सेम फीचर्स और परफॉर्मेंस होगा जो रशियन जर्कन मिसाइल में है। और इस रशियन न्यूज़ एजेंसी तास ने साफ साफ बताया कि brahmos 2 के first flight ट्रायल्स अब में अभी कम से कम 4 साल का समय तो लगेगा। इस मिसाइल भारतीय डीआरडीओ और Russian research and production association of machine building मिलकर बना रहे हैं। अतुल राणे ने अभी एक ऑफिशियल बयान दिया है जिसमें बताया है कि brahmos 2 का design का काम कंप्लीट किया जा चुका है और दोनों ही साइड इस design पर सहमत हैं। साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि ब्रह्मोस मिसाइल का हाइपरसोनिक वर्जन बहुत ही एक्सपेंसिव होने वाला है। राणे ने यह भी कहा कि भारत एमटीसीआर का सदस्य है और भारत ऐसी हाइपरसोनिक मिसाइल डेवलप कर सकता है जिसका रेंज 300 से ज़्यादा हो और वज़न 500 से भी ज़्यादा हो, लेकिन ऐसे मिसाइल को एक्सपोर्ट नहीं कर सकता जिसका रेंज 300 किलोमीटर से ज़्यादा हो। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नए अपडेट के साथ। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।